Welcome to Question Adda. हम लोग AIR TRAFFIC CONTROL की प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस कर रहे थे, एनालिसिस करने की एक सीरीज चला रहे थे, जहां हम लोगों ने इससे पहले 2015 के जितने भी Physics मैथ्स के क्वेश्चन थे वो हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, 2016 के भी सॉल्व कर चुके हैं और 2018 के भी कर चुके हैं। अभी हम लोग जो 25 मार्च 2021 को एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के जो एग्ज़ाम हुई थी उसकी MATHEMATICS और Physics ये तीन शिफ्ट में हुई थी और इसके तीनों शिफ्ट की हम लोग मैथ्स, MATHEMATICS और Physics के एनालिसिस बारी बारी से करेंगे। मेरी ये आपको सजेशन है, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो पहले 2015 के दोनों शिफ्ट का वीडियो देखें, फिर 16 का, फिर 18 का, ये सारी वीडियो आप देख लेंगे। उससे आपको ये भी पता चलेगा कि क्या 2015, 16, 18 के कुछ क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं या कुछ सेम टॉपिक से कर रहे हैं या सेम क्वेश्चन कर रहे हैं। तो इसलिए आप जो शुरुआत करें वो 2015 की पहले वीडियो देखें, फिर 16 की, फिर 18 की, फिर आप 2021 पे आएँ। ओके, जो इसकी पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। So let's start the 2021 shift 1 की MATHEMATICS हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है कि what is the angle between the pair of line lines. Okay, दो लाइन की इक्वेशन दी हुई है और बोल रहा है कि इस दोनों के बीच में क्या होगा एंगल। नाउ इस टाइप के क्वेश्चन अभी तक 2015, 16 और 18 में नहीं पूछे गए हैं, तो आप इसके और भी, मैं और भी चीज़ें इसमें लिख देता हूँ जो कि आप नोट्स बनाते रहिए साथ साथ में। So angle between two pair of lines, let us assume कि दो लाइन है, x minus x one by a one is equal to y minus y one by b one is equal to z minus z one by c one. Okay, और एक दूसरा लाइन है x minus x two by a two is equal to y minus y two by b two is equal to z minus z two by c two. अगर ये दो लाइन हैं तो इस दोनों लाइन के बीच में, इस दोनों लाइन के बीच में अगर हमें एंगल लिखना होगा तो cos theta is equal to a one a two plus b one b two plus c one c two by root under a one square plus b one square plus c one square into root under a two square plus b two square plus c two square. तो ये हमारी फॉर्मूला होती है। इस फॉर्मूला पे अगर आप वैल्यू पुट कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन ये क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा, लेकिन अगर इन्होंने इस टाइप के क्वेश्चन पूछना स्टार्ट किए हैं तो इसमें कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको बता देता हूँ। जैसे angle between a line and a plane. एक लाइन और एक प्लेन के बीच का एंगल निकालेंगे कैसे? अगर लाइन की इक्वेशन है x minus x one by a one is equal to y minus y one by b a and it's z minus z one by c, और एक प्लेन की इक्वेशन है a x plus b y plus c z is equal to d है। अगर अगर ऐसा इक्वेशन है तो हम लोग साइन फाई लिखते हैं, वो एंगल हो जाएगा sine phi is equal to A A B B C C, बस सिर्फ बाकी वही होगा जैसा है दोनों का मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। दो प्लेन के बीच में जो एंगल, दो लाइंस के बीच में जो एंगल था उसी तरह का होता है, बट यहाँ पे सिर्फ साइन फाई हो जाता है। Again it's a square plus b square plus c square into line वाले का एंड प्लेन वाले का कॉफिशिएंट। नाउ अगर आपसे दो तरह के क्वेश्चन हो गए, नाउ अगर आपसे ये पूछते हैं कि what is the angle between two planes, okay, दो प्लेन्स हैं उसके बीच का एंगल, लेट अस एज्यूम एक प्लेन ये है b one y plus c one z plus d one is equal to zero, और एक प्लेन है a two x plus b two y plus c two z is plus d two is equal to zero. Now ये जो एंगल होगा वो होगा cos theta a one a two plus b one b two plus c one c two, ये इसका मॉड में होगा, और ये ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी वन का स्क्वायर। सिर्फ आपको जब दोनों अलग होंगे, एक एंगल एक लाइन होगा एक प्लेन होगा तो साइन फाई होगा, बाकी दोनों तीनों दोनों केस में दो प्लेन के बीच में पूछे या दो लाइन के बीच में पूछे, cos theta is equal to हम लोग सेम फॉर्मूला है, बस यहाँ पे सिर्फ साइन फाई हो गया और कॉफिशिएंट फिर तो ए बी सी। नाउ हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या है कि what is the angle between two pair of lines, तो ये इक्वेशन ये हम लोगों को इसमें वैल्यू रखना है। नाउ अगर हम कंपेयर करते हैं तो इस इक्वेशन में क्या हो जाएगा, ए वन की वैल्यू हो जाएगी थ्री, बी वन की वैल्यू हो जाएगी फाइव एंड सी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी four. Now what is the value of a two, a two की वैल्यू वन हो जाएगी, बी टू की वैल्यू वन हो जाएगी और सी टू की वैल्यू टू हो जाएगी। नाउ हम लोग जस्ट वैल्यू पुट करते हैं, ओके। सो कॉस थीटा की value cos theta is equal to it's three into one plus five into one plus four into two by क्या हो जाएगा हमारा वन स्क्वायर, पहले three square plus five square plus four का स्क्वायर का रूट इंटू वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। सो थ्री फाइव एट और फोर टू जा एट, एट एट हो गया सिक्सटीन।
डिवाइड बाय ये क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर, थ्री का square nine plus twenty five plus sixteen into one plus one plus four. So क्या हो जाएगा, sixteen by nine plus twenty five it's a thirty four और सिक्सटी कितना हो जाएगा, it's a fifty into root six. Now अगर हम इसको लिखें तो can I write sixteen into five root two into root three into root two. So ये टू टू जो है वो इससे आठ टाइम में कट जाएगा, so eight by five root three. तो हमारा जो आंसर है, ओके, सो ऊपर में रूट थ्री कर दिया है तो रूट थ्री से आप मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे, तो ये हो जाएगा eight root three by fifteen. So और यहाँ पे आप so cos theta is equal to, okay, so cos theta is equal to eight root three fifteen. तो थीटा की वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो ऐसा लिख सकते हैं cos inverse eight root three by fifteen. आप देख लो कोई ऑप्शन है ऐसा, eight root three by fifteen. So the answer is D. Hope आपको ये समझ में आया होगा। एक्स्ट्रा भी इंफॉर्मेशन है वो अभी आप नोट डाउन कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या है क्वेश्चन कि figure out the number of figure out the number of ways can five women and three men be seated in a row so that two mens are together. ठीक है, तो हम लोग ऐसा करते हैं कि यह हो जाएगा दो मेन साथ में होगा। ठीक है, टोटल हमारे कितने हैं, पाँच वीमेन हैं और थ्री मेन हैं। तो हम लोग को what is the figure out the number of ways, कितने तरीके से हम अरेंज कर सकते हैं कि अगर क्या कि पाँच वुमेन और थ्री मेन रो में दो मेन को एक साथ बैठना है। और इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? सो, uh, जो ये क्वेश्चन है five women and three men are we seated in a row so that two men are together, ये क्वेश्चन हमारा uh, जो एग्जामिनेशन था वो गलत था। तो अगर हम उसको इस टाइप के कुछ इसको सॉल्व करें तो आंसर हमारा कुछ और आ जाएगा। और अगर हम लोग का जो वहाँ जो जो हमारे रियल आंसर की में दिया था दैट्स अ फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो मैं दोनों केस आपको बता देता हूँ कि इसमें क्वेश्चन में क्या एरर था। अगर इसमें ऐसा लिखता है कि figure out the number of ways can five women and three men be seated in a row row so that two women two men are not seat together. ठीक है, अगर एक साथ नहीं बैठेगा तो, तो ये अगर ऐसा क्वेश्चन होगा, अगर क्वेश्चन में एरर होगा तो क्या आंसर हो सकता है। तो इस क्वेश्चन के लिए अगर हमें करना है तो क्या करेंगे, सीट एक साथ नहीं बैठना है, ठीक है, फिर से मैं लिख देता हूँ, वीमेन दो मेन को एक साथ नहीं बैठना है। ठीक है, तो टोटल कितने हो गए? अब इसमें क्या करेंगे, ये वीमेन को अगर हमको अरेंज करना होगा तो फैक्टोरियल 5 वेज से अरेंज कर देंगे, और हमारे पास कितना सीट है, 1 2 3 4 5 एंड 6, और इसको सिक्स पी थ्री। ठीक है, तो अगर आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो it comes as a 40,400। तो ये जो क्वेश्चन है बेसिकली पूछना ये चाह रहे थे, आंसर की में जो है 14,400 दिया गया है। इसमें सबको मार्क्स मिलेंगे क्योंकि कोई ऑप्शन सही नहीं था। तो ये एक तो ये वे हो गया कि अगर इस क्वेश्चन को हम लोग ऐसे नॉट सीट टुगेदर अगर कर देंगे तो इसके आंसर 14,400 हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि नहीं, अगर इस क्वेश्चन को सेम छोड़ दें कि be seated in a row so that two men are together, अगर ऐसा क्वेश्चन होगा तो क्या होगा। नाउ अगर टू मेन अगर टू आर टुगेदर होगा तो टोटल कितने, 8 हैं। तो हम लोग ऐसा करेंगे कि दो मैन अगर टुगेदर, मतलब जैसा क्वेश्चन है वैसा ही रहेगा, तो एक तो ए ही एक ये हो गया। द सेकेंड हो गया कि टू मेन, यहाँ लिख देते हैं two men are not sit together, तब तो आप बना लिए, ये हो गया। Now two men are sit together, तो अगर हमारा टोटल कितने हैं, 8 है, 1 2 3 4 5 6 7 एंड इट्स 8। लेकिन हम क्या करते हैं ना, दो मेन को एक जगह रख देते हैं। ठीक है, तो हमारा टोटल बॉक्स कितना हो जाएगा, ओनली 7। ठीक है, दो को एक साथ ही हम लेंगे कि दो को एक साथ बैठना है। नाउ इस दो को चूज कैसे करेंगे, दो मेन को चूज करेंगे कैसे, तीन में से कोई भी दो को पहले तो हम चूज करेंगे। ठीक है, अब इसको चूज करेंगे तो ये दोनों मेन जो है वो भी आपस में बदला अदला बदली करेगा, तो इंटू फैक्टोरियल 2। ओके, और ये जहां भी जाएगा ये दो दो कोई भी होगा वो साथ जाएगा, तो कितने हो गए, 1 2 3 4 5 6 7, टोटल 8 थे, बट दो मेन को हमने एक साथ, अगर बॉक्स मेथड आप पढ़े होंगे, दो को एक साथ हम बाइंड कर दिए कि वो जहां भी जाएगा दोनों साथ जाएगा। अब वो कौन दोनों जाएगा तो उसको selection three C two, three C two से करेंगे, और वो दोनों आपस में जो चेंज करेगा वो रूट टू फैक्टोरियल 2 से करेंगे, और ये इसको फिर बाकी जो इसको सजाने के कितने वे हो जाएंगे 7 को, तो ये हो जाएंगे फैक्टोरियल 7। सो ये आंसर हो जाएगा। अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो ये क्या आ जाएगा, three C two into two into सेवन फैक्टोरियल वो आएगा हमारा तीस हज़ार दो सौ चालीस, जो कि कोई ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। तो अगर एज इट इज क्वेश्चन रहेगा तो ये आंसर होगा, और अगर क्वेश्चन जो पूछना चाह रहे थे गलती से कोई प्रिंटिंग मिस्टेक से हो गया हो तो ये आंसर होगा। मैंने दोनों केस आपको बता दिए हैं कि आगे कभी अगर ऐसा क्वेश्चन पूछता है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्न ए कंसिस्ट, बॉक्स है, urn A consist three blue and four green ball. Okay, so ये थैला है, है ना, इसमें थ्री ब्लू बॉल है और फोर ग्रीन बॉल है, वाइल तो ये ए है, ठीक है। दूसरा अर्न है उसमें क्या है, फाइव ब्लू बॉल है और सिक्स ग्रीन बॉल है, ये बी है। अब हमें क्या करना है, एक बॉल ड्रॉ करना है। नाउ एक बॉल ड्रॉ करना है और बोल रहा है कि one ball is drawn at random from one of the, किससे वो भी नहीं पता है, ए से निकालेंगे कि बी से निकालेंगे वो पता नहीं है। And it is found to be to be blue, लेकिन हम जब निकालते हैं, ठीक है, तो पता चलता है कि वो ब्लू है। Now what determine the probability that it was drawn from urn B, तो क्या प्रोबेबिलिटी होगा कि अर्न बी से निकला है। नाउ अगर हम ए से निकालने की, ब्लू बॉल निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी हो जाएगी, आपको पता है ए से निकलने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी it's three by seven, blue ball three है और टोटल बॉल सेवन है, तो थ्री बाई सेवन, मतलब ए से ब्लू बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी हो गई three by seven. The second thing is that कि बी से निकलने की कितनी हो गई, फाइव बाई इलेवन। तो अब हमें बोल रहा है कि कौन सा बॉल निकल रहा है, ब्लू, लेकिन बोल रहा है कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि जो बॉल निकला है वो बी वाले से निकला है। तो इसको हम लोग ऐसे करेंगे, तो प्रोबेबिलिटी किससे निकला है, बी वाले से, तो फाइव बाई इलेवन से ही निकला है, बाकी टोटल सो फाइव बाई इलेवन। अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, five by eleven by it's a seventy seven, now it's a thirty three plus thirty five which is sixty eight. Now five by eleven into seventy seven by sixty eight, so eleven seven जा, so it's thirty five by sixty eight is the answer. अच्छा, ग्रेटर देन वन प्रोबेबिलिटी तो कभी होगा ही नहीं, तो ये तो पहले ही गलत हो गया। So thirty five by sixty eight is the answer. Hope आपको समझ में आ गया। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो आप सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if an event E has only one sample point of a sample space, तो उसको हम क्या बोलेंगे, अगर सिर्फ एक ही होगा तो उसको हम बोलेंगे सिंपल इवेंट।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि determine the value of sine 21 pi by 2 and cos minus one seven four zero degree. Now अगर हम लोग साइन वो 21 पाई बाई 2 लिखें तो can I write sine 21 pi by 2 है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, साइन टू इंटू टू इंटू नहीं फाइव इंटू, क्योंकि अगर हम दो से डिवाइड करते हैं इक्कीस को तो क्या आता है, दस दशमलव समथिंग आता है, तो दस को हम पहले अलग कर देते हैं कि five into two pi. Why मैं हमने क्यों किया ऐसा, क्योंकि टू पाई के बाद जो है वो फिर सेम ही हो जाता है, तो sine five into two pi plus pi by two ये है। So sine pi two pi plus sine five into two pi plus pi by two is equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सेम रह जाता है, क्योंकि साइन पाई या टू पाई प्लस थीटा जो होता है वो साइन थीटा ही रहता है, ठीक है। तो ये साइन पाई बाई टू हो जाएगा, और साइन की जीरो की वैल्यू जीरो होती है और साइन वन की साइन नाइन्टी की वैल्यू ये वन होती है, तो पहला का आंसर वन, तो आंसर तो ये हो गया, ठीक है। तो आप एग्जामिनेशन में तो ऐसे सॉल्व करके निकल जाएंगे। नाउ अगर हमें ये सॉल्व करना है cos minus one seven four zero degree, तो cos minus theta is equal to जो होता है वो क्या होता है, कॉस थीटा। तो कॉस जो है थीटा माइनस को क्या करता है, बचा लेता है, और जो साइन होता है साइन माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा होता है, मतलब वो वोमिट कर देता है, है ना। तो ये याद रखेंगे। So cos one seven four zero degree, now cos one seven four zero degree, again इसमें भी cos two pi plus theta is equal to theta हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा। So cos five into two pi, ठीक है, माइनस थीटा कर देते हैं, माइनस सेवेंटी फोर्टी, कोई दिक्कत, कॉस इतना माइनस सत्रह सौ चालीस ही हो जाएगा, कॉस पाई माइनस थीटा। ये क्यों लिखा है, बिकॉज ये सत्रह सौ चालीस जो है अठारह सौ के आसपास है, तो हम टू पाई हो गया three sixty degree into five eighteen hundred. So cos अठारह सौ माइनस सत्रह सौ चालीस which is equal to cos sixty, और cos two pi minus theta is also cos theta. So cos theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन बाई टू। तो हमने ये वैल्यू निकाल ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए ये डायग्राम दिया हुआ है और इसमें पूछा गया है कि which below option is true for fourth quadrant. इस क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होगा। अच्छा आप देखिए ये जीरो डिग्री है या टू पाई है, 360, ये पाई बाई टू है, ये पाई है, ठीक है, और इसको हम लोग थ्री पाई बाई टू। तो अगर हम फोर्थ क्वाड्रेंट की, फर्स्ट क्वाड्रेंट ये होगा, ये सेकेंड क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट है। नाउ फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स भी पॉजिटिव होता है और वाई भी पॉजिटिव होता है। सेकेंड क्वाड्रेंट में एक्स निगेटिव होता है, आप देख सकते हैं, और वाई पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में, क्वाड्रेंट में दोनों एक्स और वाई दोनों निगेटिव होता है। और फोर्थ में क्या होता है, एक्स पॉजिटिव होता है, आप देख सकते हैं, और वाई निगेटिव होता है। नाउ अब इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, which below option is true for fourth quadrant. तो फोर्थ क्वाड्रेंट क्या पाई से थ्री पाई बाई टू तक होगा? नहीं, ठीक है, क्योंकि पाई से थ्री पाई बाई टू तक कौन सा होगा, इट्स थर्ड क्वाड्रेंट। तो ये हो गया गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि क्या पाई बाई टू से पाई के बीच में होगा? सो पाई बाई टू से पाई के बीच में, दैट्स अ सेकेंड क्वाड्रेंट। ये क्या हो गया, थर्ड क्वाड्रेंट, ये second. Now three pi by two से टू पाई के बीच में होगा, यस। सो थ्री पाई बाई से और इस क्या जीरो से पाई बाई टू, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट हो जाएगा। So three pi by two से टू पाई के बीच में होगा, where a is a positive. A को इसने क्या किया है, a is a positive and b is negative. A का मतलब X axis is positive and Y axis is negative. So the option is third is the answer. बहुत ही आसान क्वेश्चन था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि a line is uniquely determined if a line is uniquely determined if it passes through any given segment, it passes through two given point, if it intersect given points and line segment in combination, it is specified directionless. कोई भी लाइन तभी होगा जो कम से कम, ठीक है, टू पॉइंट, अगर कम से कम दो पॉइंट से पास करेगा तभी हम उसको बोलेंगे कि वो लाइन है। ओके, सो हम लोग मिनिमम दो पॉइंट तो आपको होने चाहिए, ठीक है। और अगर हमें पता करना हो कि जो ये लाइन इक्वेशन दिया हुआ है कोई भी, वो लाइन पे है कि नहीं, तो हमें कम से कम तीन पॉइंट चाहिए, क्योंकि अगर दो पॉइंट में तो कोई भी दो पॉइंट अगर मान लीजिए कर्व का भी दो पॉइंट है तो मिलेगा, बट थ्री पॉइंट अगर हम निकालते हैं तो हमें पता चल जाता है कि ये लाइन है या नहीं है, ठीक है, वहाँ पे three point. So a line is uniquely determined if it passes through two given points. Next question है which of the following, okay, so this is the question, which of the following is the direction cosine of z, y and x axis. So this is z, तो z का क्या हो जाएगा यहाँ पे, z में x zero, y zero और वन।
एक्स एक्सिस में क्या हो जाएगा 1 0 0, और ये क्या हो जाएगा 0 1 0। तो अगर डायरेक्शन कोसाइन की बात हम करते हैं तो डायरेक्शन जेड वाई में क्या हो जाएगा 0 0 1 0 1 0 1 0 0। अब अगर आप यहाँ ध्यान नहीं देंगे तो एक्स का पहले लिख लेंगे तो गलत हो जाएगा, वैसे एक्स का कोई ऑप्शन है नहीं, ठीक है। तो जेड एक्सिस का उसके रिस्पेक्ट में वाई। नाउ क्या होता है डायरेक्शन कोसाइन होती क्या है, और डायरेक्शन कोसाइन जो होता है वो let us assume, इसमें तो डायग्राम आपका बना हुआ है बट फिर भी मैं समझा देता हूँ आपको कि ये अगर एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, एक कोई पॉइंट है P, okay, so P point है एक्स वाई जेड, ये आपको दिख रहा होगा बट ये थ्री डी में है, देख रहे हो यहाँ पे पी पॉइंट है। नाउ इसमें क्या होता है कि अगर ये पी पॉइंट है तो इस पी पॉइंट से एक्स का जो एक्स जो एंगल बनाएगा उसको बोलते हैं अल्फा, इस पी पॉइंट से वाई पे जो एंगल बनेगा उसको हम लोग बोलते हैं बीटा, और इससे जो जेड से बनेगा उसको बोलते हैं गामा। तो ये अगर आप विजुअलाइज कर जा-, कर पा रहे हो, जिस रूम में बैठे हुए हैं उस कॉर्नर से अगर आप डायगोनल को लीजिए और बीच पॉइंट में रखिए तो आप देखिएगा कि एक्स से जो बना रहे हैं ये लाइन है, एक्स से जो बना रहा है वो अल्फा, वाई से जो बना रहा है बीटा, और जेड एक्सिस से जो बना रहे हैं वो लाइन, वो पॉइंट का, उसको बोलते हैं गामा। नाउ अगर हम डायरेक्शन कोसाइन की बात करें तो ये होता है डायरेक्शन कोसाइन जो होती है क्या क्या होती है, कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा, जिसको हम लोग डिनोटेड बाय किससे डिनोट करते हैं, एल एम एन। ओके, ये अभी इतना के लिए इतना काफ़ी है, फिर आगे हम लोग इसको और डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what will be the number of permutation of n objects taken all at a time where, ये डायरेक्ट फार्मूला पूछा है, where P one objects are of first kind, P two objects are of second kind, ऐसे ऐसे करके P K objects are of kth kind and rest if, if any are all different. अब क्या होता है, मैं आपको इसको कैसे समझाऊं, मैं इसे आपको ऐसे समझाता हूं जैसे अगर एक कोई वर्ड है, let us assume again, तो इसको हमें सजाना है तो हम क्या करते थे, क्या करते हैं कि फैक्टोरियल ये कितने हैं 5, फैक्टोरियल 5, लेकिन चूंकि ए दो बार है तो कौन सा ए इधर होगा कौन सा ये पता नहीं चलेगा। ओके, ए ए लिखो, कौन सा ए है पता नहीं चला, तो उस केस के लिए तो जितने इसमें फैक्टोरियल 5 में तो सारे आ गए, उसमें तो ए वाले कंडीशन भी आएंगे, तो उसके लिए जितनी बार रिपीट कर रहे हैं उसको हम लोग लिखते थे फैक्टोरियल 2 से डिवाइड कर देते थे, ठीक है, तो ये हो जाता था। नाउ अगर कोई और वर्ड लेते हैं, ठीक है, जैसे MATHEMATICS. Okay, तो कितने वर्ड हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो हम लोग फैक्टोरियल ग्यारह तरीके से इसको सजा सकते हैं, सिंपल सी बात है। लेकिन हम क्या देख रहे हैं, दो, इसमें एम क्या है, दो है, ए क्या है, दो है, टी क्या है, दो है, और कोई है ऐसा? एम दो बार है, ए दो बार है, टी दो बार है, एच नहीं है, ई नहीं है, ओके, आई नहीं है, सी एस, ठीक है। तो इस केस में हम लोग क्या करते थे, तो एम और एम लिखेंगे। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए हम लोग क्या करते थे, इन टू फैक्टोरियल टू से एम के लिए, फिर फैक्टोरियल टू से ए के लिए और फैक्टोरियल टू से टी के लिए। तो इतना तरीका से MATHEMATICS के वर्ड को सजा सकते हैं। आप समझ गए कि एम और एम को, ए और ए को कैसे सजाएंगे, टी और टी को कैसे सजाएंगे, कौन सा टी पहले है कौन सा बाद है कैसे पता चलेगा। तो इसलिए हम लोग डिवाइड कर देते हैं उतना, इसकी उतना वे कम हो जाएगा। तो यही इसमें पूछा जा रहा है कि अब आप देख लीजिए सेम क्वेश्चन है, P one objects are of first kind, that means let us assume M, ठीक है, मैं एम जो है सो मतलब कि एक ऑब्जेक्ट है, पहला P one objects are of first kind, ठीक है ना। जैसे दो ऑब्जेक्ट है ना इसमें, दो बार एम है, उसी तरह पी वन टाइम्स है फर्स्ट काइंड का, पी टू टाइम्स है सेकंड काइंड का, ऐसे ऐसे करके पी के बहुत सारी हैं। तो टोटल अगर किसी एन ऑब्जेक्ट्स हैं तो एन ऑब्जेक्ट्स को सजाने के तरीका क्या हो गया, फैक्टोरियल एन, इसको एन ऐसे भी डिनोट करते हैं, कोई इशू नहीं है। डिवाइड बाई एक जैसा है तो P one into P two ऐसे करके पी के, यही होगा। सो क्या हो जाएगा आंसर हमारा, आंसर क्या हो जाएगा हमारा, so the answer is this one. Hope आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। सो एन फैक्टोरियल एन बाई ये मैंने आपको एग्जांपल से समझाने की कोशिश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if the arcs of the same length, if the arcs of the same length in two circles subtend angle 70 degree and 120 degree at the center, determine the ratio of their radii. Now हम लोग एक चीज़ जानते हैं कि जैसे कि अगर ये कोई पार्ट है सर्किल का, नाउ ये थीटा है, ये जो है इसको रेडियस हो गया, और ये इस, इस लेंथ को हम लोग बोलते हैं एल, इस लेंथ को हम लोग बोलते हैं एल। तो इसकी जो रिलेशन होती है वो r is equal to L by theta या theta is equal to L by R, कुछ भी आप लिख सकते हो। Now he is saying that if the arcs of the same length in two circles, length इसका सेम है, so L is equal to R theta, length same है। अब क्या होगा, अब आप देखिए, सो लेंथ सेम है, ओके, दो, if the arcs of the same length two circle, तो let us assume कि पहले सर्किल का लेंथ एल वन है, दूसरे का लेंथ एल टू है। पहले का एंगल 70 डिग्री है, that's means theta one is equal to 70 degree और theta two is equal to 120 degree. Okay, centre at the centre determine the ratio of their radii, मतलब पहले का let us assume R one है, दूसरे का are to है, और इसने कहा है if the arcs of the same length in the two circle same length, that means L one is equal to L two is equal to L. Now हम अगर रेडियस की बात करें तो रेडियस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, R one is equal to L one by theta one और R two is equal to L two by theta two. दोनों की अगर रेशियो हम करेंगे तो R one by R two is equal to क्या हो जाएगा, L one by theta one into theta two by L two. L one L two equal है तो इज इक्वल टू एल करके काट देंगे, तो theta two by theta one हो जाएगा। Now what is the value of theta two, it's one twenty, और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगा seventy, so it's twelve by seven. कोई है आंसर हमारा ट्वेल्व बाई सेवन? नहीं है, बट अगर हम ट्वेंटी फोर बाई फोर्टीन को कैन कट कट करते हैं तो can I write it's twelve is to seven, so the answer is twelve is to seven. तो थोड़ा केयर एग्जामिनेशन में रखना है। ओके, आप देख रहे हैं ट्वेल्व बाई सेवन हमारा आया है, बट हमारा answer twenty four is to fourteen है, इसको बिना काटे हुए लिखा है, तो आंसर ट्वेल्व इज टू सेवन हो जाएगा। Next question, a batch comprises of four red and seven green uniform boy. ठीक है, चार रेड यूनिफॉर्म वाले गाय हैं और सात जो है ग्रीन वाले हैं। Figure out the number of methods can be squared of five units be picked. उसमें से पांच बच्चे को खींचते हैं। ठीक है, नाउ पहला क्या है, तो पहला कंडीशन में क्या होगा वो हम लोग को सॉल्व करना है, फिर दूसरे कंडीशन में क्या होगा वो हम लोग को सॉल्व करना है। नाउ क्या है, एटलीस्ट क्वेश्चन देखिए आप, at least one red and one green, ठीक है, यूनिफॉर्म, एक कम से कम एक रेड और एक ग्रीन होने चाहिए। ठीक है, तो हमें कितना लेना है, टोटल फाइव यूनिट्स पिक करना है, फाइव यूनिट्स पिक करना है। तो फाइव हमारा काम कब कंप्लीट होगा, जब फाइव यूनिट्स हो जाएगा। तो हम क्या क्या करेंगे, हमारे पास क्या ऑप्शन है, एक रेड वाले को ले लें कम से कम, क्योंकि एटलीस्ट एक रेड चाहिए, तो ही is not से कि एक ही रेड चाहिए, कम से कम एक चाहिए। तो या तो एक रेड और एक ग्रीन, तो एक रेड ले लिए और बाकी चार का चार ग्रीन ले लिए, ऐसा कर सकते हैं। या दूसरा क्या कर सकते हैं, दो रेड ले लिए और तीन ग्रीन कर लिए। या तीसरा क्या कर सकते हैं, तीन रेड ले लिए ठीक है, और दो ग्रीन कर लिए। चौथा क्या कर सकते हैं, कितने तरीके हो सकते हैं, चार रेड ले लिए और एक ग्रीन, ठीक है। अब हमारे पास चार ही टोटल रेड हैं, ठीक है, और हमको एक ग्रीन भी लेना ही है, तो हम पांचों ग्रीन ले नहीं, पांच, पांच रेड ले ही नहीं सकते हैं। इसके दो कारण हो गए, पांच रेड इसलिए नहीं ले सकते हैं कि एक ग्रीन भी हमको कम से कम लेना है, और दूसरा कि चार ही रेड है तो पांच रेड कैसे ले सकते हैं। नाउ एक रेड लेने का अगर बात करें तो क्या होगा, ठीक है, सो फोर सी वन, चार में से कोई भी एक रेड ले लिए, एंड आप याद रखना एंड है तो मल्टीप्लिकेशन होगा और होगा तो एडिशन होगा, एंड सात में से चार हम लोग ग्रीन लेंगे, ठीक है। दूसरा क्या हो जाएगा, चार में से दो हम लोग रेड लेंगे और सात में से तीन ग्रीन लेंगे, पांच ही चूज करने हैं, चार में से तीन रेड लेंगे और सात में से दो ग्रीन लेंगे और चार में से चार रेड ले लेंगे और सात में से एक ग्रीन लेंगे। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, you know that कि N C R is equal to factorial n by factorial n minus r into factorial r. Now अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा 140, आप इस फार्मूला पे रख के देख लीजिए, ये आ जाएगा 210, ये आ जाएगा 84 और ये आ जाएगा 7। अगर हम सबको ऐड कर सकते हैं, अब इसमें क्या होगा, ये तो हो गया, अब या तो ये होगा या तो ये होगा, नहीं तो ये होगा, नहीं तो ये होगा, तो और जैसे लग गया तो हम सबको क्या करेंगे, एडिशन कर देंगे। तो एडिशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, 441। तो ये हमारा पहला 441। अब 441 वाले दो हैं तो हमको दूसरा सॉल्व करना पड़ेगा। तो दूसरा कहता है कि at least 3 red uniform boy, दूसरा कहता है कि एटलीस्ट 3 रेड, now 3 red कम से कम होना चाहिए, तो 3 रेड 2 ग्रीन, या 3 रेड हो सकता है तो 4 भी हो सकता है ग्रीन। अब 5 रेड नहीं हो सकता है क्योंकि टोटल 4 ही रेड हमारे पास है, बच्चे ही हैं 4 रेड के, 4 रेड यूनिफॉर्म वाले बच्चे हैं, तो 5 हो नहीं सकता है। अगर 5 रहता तो हम यहाँ पे 5 कर सकते थे। नाउ इसका क्या हो जाएगा, four C three into seven C two और four C four into seven C one. Now इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो 7 हो जाएगी, हमने पहले देखा है, और इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो 84 हो जाएगा। इस दोनों का जो, और या तो ऐसा ये होगा नहीं तो ये होगा, तो इसकी आंसर क्या हो जाएगी 91। सो 441 और 91 इस क्वेश्चन का दोनों का आंसर होगा। बहुत आसान क्वेश्चन था, प्रोबेबिलिटी से परमुटेशन कॉम्बिनेशन बहुत क्वेश्चन पूछे गए थे। Next question, find degree measures of radian. Radian को डिग्री में कन्वर्ट करना है, ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कैसे करेंगे, फॉर्मूला ये होता है कि one radian is equal to one eighty by pi degree. Now one degree, और ये भी आपको पता होगा, मैंने अभी पिछले किसी शिफ्ट में बताया था कि one degree is equal to sixty, इसको बोलते हैं सिक्सटी मिनट, और one minute is equal to sixty second. तो ये जो नोटेशन है वो सेकेंड का है, ये मिनट का है, मतलब डिग्री का और छोटा part. Okay, now one radian is equal to one eighty degree by pi होता है। Now what is the value of six radian? It's one eighty by pi into six. ठीक है, अब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो पहले अगर हम सीधे सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, one eighty into six divide by three point one four. तो ये आता है three forty three point something. तो अगर आप एग्जामिनेशन हॉल में हो तो आप सीधे आंसर मार दो थ्री फोर्टी थ्री, क्योंकि कोई थ्री फोर्टी दूसरा नहीं है। ओके, तो अगर आप एग्जामिनेशन हॉल में हैं तो इस क्वेश्चन को तो सीधे थ्री फोर्टी थ्री जैसे दिखा थ्री फोर्टी थ्री आपको लगा देना है आंसर। लेकिन अगर आपके मन में होगा कि नहीं इसको और अच्छी तरह से जानना चाहिए कि इसकी जो वैल्यू होगी क्या होगी, डिग्री और मिनट में कन्वर्ट कैसे किया जा सकता है, तो वो हम आपको बता देते हैं। अब अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो दस सौ अस्सी और पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात, तो दस सौ अस्सी by twenty two into seven, ये आता है हमारा three forty three point six three six, हम तीन लिखते हैं। तो थ्री तीन सौ तैंतालीस डिग्री तो हो ही गई, three forty three plus zero point six three six degree हो जाएगा, और one degree is equal to sixty minute होता है। सो हम लोग थ्री फोर्टी थ्री है तो आंसर तो हमारा आ गया। नाउ इसको हम लोग ये zero point six three six degree को कन्वर्ट करते हैं। So zero point six three six degree into अगर साठ मिनट कर दें, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, it's zero point six three six into sixty. So ये वैल्यू हो जाएगी thirty eight point one six, तो ये हो जाएगा thirty eight point one six minute. Now ये फिर डेसिमल में है, ओके, तो थर्टी एट हो गया, ओके। अब फिर डेसिमल में है तो हम लोग क्या करेंगे, अब सिक्सटीन मिनट को थर्ड, इसको क्या लिख सकते हैं, thirty eight plus sixteen minute. Now sixteen minute को सेकंड में कन्वर्ट करते हैं, sixteen into sixty second. Now sixteen into sixty, so it's a nine six, sixteen into sixty second, no it's a zero point sixteen, तो zero point sixteen into sixty which is nine point six, okay, so is equal to nine point six second. अब इसको फिर आप इसके अलावा तो कर नहीं सकते हैं, सो थर्टी एट नाइन पॉइंट सिक्स को दस, वही ग्यारह के आसपास में है। So the answer is this one, ग्यारह सेकेंड। होप आपको ये समझ में आया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि cos x is equal to five by thirteen, x lies in the third quadrant, that's important point, determine the value of other five trigonometric function. मतलब बाकी कौन होते हैं, साइन एक्स, कॉस एक्स दे दिया तो sine x, cosec x, tan, cot, sec, ये पांच होते हैं। लेकिन इसमें बोला है थर्ड क्वाड्रेंट में। नाउ अब इस क्वेश्चन को थोड़ा ठीक से समझिए आप, कैसे हो सकता है। कॉट ये जो होता है ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकेंड क्वाड्रेंट होता है, ये थर्ड होता है, ये फोर्थ होता है। तो पहला में ऑल, ये सबका घर होता है, ठीक है। दूसरा जो होता है कॉस और सेक का घर होता है। तीसरा जो होता है वो किसका होता है, टेन और कॉट का घर होता है। और ये किसका होता है, साइन और, कुछ गलती किया मैंने, no, this is sine cosec का घर होता है और ये कॉस सेक का घर होता है। ना इससे क्या फायदा है अभी बताते हैं। तो हमें कह रहा है कि cos x is equal to five by thirteen, ये क्या है, थर्ड क्वाड्रेंट में है, ठीक है। नाउ इसमें कैसे हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नाउ थर्ड क्वाड्रेंट में सिर्फ टेन कॉट जो होता है वो पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। तो इसमें कोई ऐसा ऑप्शन है जिसमें टेन कॉट पॉजिटिव है बाकी सारे निगेटिव है, कुछ दिख रहा है? तो ये और ये तो होगा ही नहीं, क्योंकि इसमें टेन की वैल्यू निगेटिव दिया है, कॉट की वैल्यू निगेटिव। नाउ ये दोनों ऐसा है जिसमें टेन की वैल्यू दिया है, टेन और कॉट की पॉजिटिव दिया है, और रेस्ट सबकी निगेटिव होगी, रेस्ट सबकी निगेटिव होगी, इवन कॉस की वैल्यू भी निगेटिव होगी। कॉस जो फाइव बाई थर्टीन दिया है, सी कॉस फाइव बाई थर्टीन है, तो हमें इसमें क्या होगा, टेन कॉट है, ओके। नाउ अगर हम लोग कॉस एक्स की वैल्यू फाइव बाई थर्टीन देते हैं, ओके, सो कॉस एक्स की वैल्यू फाइव बाई थर्टीन देते हैं, सो इट्स अ बेस, आधार, और ये हो गए हाइपोटेनस। नाउ अगर हम लोग इसमें देखते हैं तो बेस हाइपोटेनस है, तो hypotenuse square minus base square is equal to perpendicular square. So perpendicular square का root under h square minus b square. So ये अगर हम करते हैं तो हमारा परपेंडिकुलर क्या आता है, इट्स ट्वेल्व। अब प्रॉब्लम यहाँ ये है कि ट्वेल्व आया, हमें ये कहा गया है कि cos x is equal to five by thirteen, जहाँ x जो है सो थर्ड क्वाड्रेंट में होता है। सो x अगर थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो थर्ड क्वाड्रेंट में तो ये होना चाहिए negative, five cos x is equal to जो भी आएगा वो निगेटिव होनी चाहिए, ओके।
इस क्वेश्चन में थोड़ी आ, गलती लग रही है, इसलिए गलती लग रही है कि अगर ये थर्ड क्वाड्रेंट होगा, अगर ये थर्ड क्वाड्रेंट होगा तो कॉस एक्स की वैल्यू निगेटिव होगी, ठीक है। कॉस एक्स की वैल्यू, क्योंकि इसमें जो होता है less than x less than zero और वाई लेस देन जीरो, इसमें आपको, और इसमें जो होता है तो इसमें क्या है, टेन कॉट सिर्फ पॉजिटिव होता है, बाकी सारे निगेटिव होते हैं, ठीक है। तो बाकी सारे निगेटिव इसमें दिया नहीं है, ओके। तो अगर ये कॉस एक्स पॉजिटिव है तो इसको अगर हम लोग फोर्थ क्वाड्रेंट मान लेंगे, आप समझें, जिसका जो घर है वहाँ पे वो पॉजिटिव रहता है, बाकी जगह निगेटिव, और यहाँ पे ही सबका रहता है। सो फोर्थ जो है सो कॉस सेक का है, तो cos x is equal to five by thirteen अगर दिया है तो ये थर्ड नहीं करके फोर्थ, ये क्वेश्चन में भी सबको मार्क्स मिले होंगे। अगर हम लोग फोर्थ क्वाड्रेंट मानते हैं तब तो cos x is equal to five by thirteen सही है। नाउ तब क्या हो जाएगा, पर, पर, परपेंडिकुलर की वैल्यू ट्वेल्व हो गई, तो ये जो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या हो जाएगा, कॉस पॉजिटिव है और एक सेक पॉजिटिव होगा थर्टीन बाई फाइव, बाकी जितने भी होंगे sine x is equal to minus में कुछ होगा, cos x is equal to minus में होगा, tan x is equal to minus में होगा, cot x is equal to minus में होगा। सिर्फ कॉस और सेक पॉजिटिव होगा, बाकी सब निगेटिव। ना साइन एक्स, साइन एक्स क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, तो twelve minus twelve by thirteen. Cos x क्या होता है, सॉरी साइन एक्स कॉस एक्स नहीं है, कोसेक एक्स, ये तो माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व हो जाएगा, ये माइनस है, बहुत बड़ा बड़ा लिख दिया है ना। और टेन एक्स क्या हो जाएगा, ये तो परपेंडिकुलर बाई बेस होता है, सो क्या लिखेंगे, minus twelve by thirteen. Cot x क्या हो जाएगा, माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व, ये आंसर हो जाएगा। लेकिन ये फोर्थ फोर्थ क्वाड्रेंट में रहेगा तो फोर्थ क्वाड्रेंट में रहेगा तो सेक एक्स सिर्फ पॉजिटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होगा। अच्छा, ऐसा ऑप्शन भी है हमारे पास में, ये sec x is equal to twelve by thirteen by five, sine x equal to minus twelve by thirteen. Let me check कि ऑप्शन में इन्होंने क्या दिया था। जो ऑफिशियल आंसर किया था उसमें ऑप्शन जो है सो ए को ही सही बोला गया था। That's means कि यहाँ पे ये थर्ड क्वाड्रेंट नहीं फोर्थ क्वाड्रेंट, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में ही कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। ओके, सो इसमें भी सबको मार्क्स मिले होंगे। जिस नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि an international team has two boxers picked for an international sport event. What is the probability that both the boxers are men, both the boxers are men, given that at least one of them is a man?
आसान है, कितने चूज करने हैं? दो बॉक्सर चूज करने हैं। तो बॉक्सर दो चूज करने हैं, उसमें बोल रहा है कि इसमें से कम से कम एक, at least one of them is a man. No दो बॉक्सर चूज करने हैं तो क्या क्या हो सकता है? दो मैन हो सकते हैं, एक मैन एक फीमेल हो सकता है, ठीक है, हो सकती है, है ना। नो ऐसा भी हो सकता है कि एक फीमेल मैन हो सकता है, कोई फीमेल, ओके, नहीं, दूसरा मैन और एक फीमेल हो सकता है, या कोई एफ वन एफ टू भी हो सकता है, या दूसरे दूसरे साथ भी हो सकता है, F M one F two भी हो सकता है, या एम टू एफ टू भी हो सकता है। इतनी सारी बन सकती हैं, दो मेन या एक मेन एक फीमेल, या दूसरा वाला मैन और एक फीमेल, या दोनों फीमेल, या ये। लेकिन हमारा इसमें क्या बोला है, तो इतनी सारी तो पॉसिबिलिटी हो सकती है, बट हमारा जो है इसने हमें क्या कहा है कि at least one of them is a man, कम से कम एक मैन होगा, तो ये तीन तो ऐसे ही कैंसिल हो गया। सो दिस थ्री कैंसिल, क्योंकि इसमें दोनों फीमेल हैं, ये बात तो हो गई ख़त्म, ठीक है। तो एक मेन होगा तो हमारी क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, दोनों मेन हो, या एक मेन एक फीमेल, या दूसरा वाला मेन और एक फीमेल, तो ये हमारी पॉसिबिलिटी हो सकती है। ओके, now he is asking कि what is the probability of both the boxers are men, मतलब एम वन दोनों मेन होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, डिवाइड बाय या तो एम वन एफ वन होगा या एम टू एफ होगा एफ वन और एम वन एम टू होगा, ठीक है। तो इसके क्या आंसर होंगे, सिंपल क्वेश्चन है। Okay, what is the probability. Now इसमें तीन केस है, एम वन एफ वन होने की one probability, M one M two होने की इसमें से तीन में से क्या होगा वन बाई थ्री, इसी तीन कॉम्बिनेशन में से ना कोई एक होगा, तो वन बाई थ्री सीधे आंसर, इतना भी लिखने की जरूरत नहीं है। ये तीन कॉम्बिनेशन बन रहा है, वन बाई थ्री कर देंगे, at least one of them is a man, ठीक है। सो वन बाई थ्री ऑप्शन है, आंसर हो गया। बहुत आसान क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी में अगर आपको समझ में आ गया तो it's a easiest topic, probability and permutation combination. कोई फार्मूला की जरूरत नहीं है, कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty is the total number of words with और विदाउट डेफिनेशन। अच्छा, डिक्शनरी में कैसे वर्ड होता है आपको पता है? पहले डिक्शनरी में वर्ड होता है जैसे कि ए से स्टार्ट हुआ वर्ड, ठीक है, उसके बाद ए ए वाला वर्ड होगा, इसके बाद अगर इसके मतलब जी लिख दिए तो फिर जी के बाद ए होगा, अगर ए नहीं है तो बी होगा, मतलब ए से जेड तक वैसे ही चलता है पूरी सीरीज। हमारा जो ये क्वेश्चन, तो डिक्शनरी अगर आप देखे होगे तो नहीं देखे हो तो अभी देख लो ओपन करके। Now he saying that 60 is the total number of words with और विदाउट डेफिनेशन, कोई डेफिनेशन हो मतलब निकले या ना निकले, वर्ड बनाना है, which can be made using all letters of the word again, A G A I N, ठीक है। Figure out the forty ninth word if these words are mentioned in the word book. Now पहला लाइन, पहला वर्ड कौन सा होगा? तीन दो पाँच है, एक, ठीक है। तो पहला वर्ड कौन सा होगा? तो पहला वर्ड ए होगा। तो पहला वर्ड अगर ए होगा तो बाकी में चारों में से कोई हो जाएगा, सो फैक्टोरियल 4। अब पहला वर्ड ए हो गया तो ए वाला वर्ड तो सारा खत्म हो गया, जैसे ए जी I N हो जाएगा, फिर कुछ और हो जाएगा, ए जी I N हो, आई जी I N हो जाएगा, कुछ भी हो जाएगा, फैक्टोरियल 4। दूसरा क्या होगा? तो 24 को तो वर्ड ऐसा हो जाएगा जिसमें ए से स्टार्ट होगा। ओके, नाउ जी से स्टार्ट वाला वर्ड कितने हो जाएंगे? ए के बाद कौन सा आता है? जी आएगा, ठीक है। ए के बाद फिर ए, दो ए है तो ए तो लिख ही नहीं सकते क्योंकि ए तो दोनों सेम ही होगा। नाउ जी आएगा तो जी से कितने वर्ड हो सकते हैं? अगेन कितने वर्ड हो सकते हैं? It's a factorial 4। लेकिन इसमें प्रॉब्लम है, इसमें जो हम लोग जैसे देखो यहाँ पे तो ए को हमने स्टेशनरी कर दिया था, रुक कि ये ए यहाँ पे होगा ही, बाकी का देख रहे थे तो बाकी में हमारे पास कौन सा बचा था? जी ए I N, तो उसको कैसे भी सजा सकते थे। यहाँ पे जी को रख दिए तो यहाँ पे कौन कौन चीज़ बचे? ए ए I N. अब ए ए I N को सजाने के लिए फैक्टोरियल चार बाई फैक्टोरियल टू लिखना पड़ेगा, क्योंकि ए और ए अगर लिखेंगे कहीं पे तो दोनों में अंतर क्या हो जाएगा, कौन सा ए है, तो इसलिए फैक्टोरियल 2 करेंगे। तो ये बारह तरीके से बारह वर्ड इसके हो जाएंगे। इसके बाद डिक्शनरी में कौन सा वर्ड आता है? आई। सो आई वर्ड लिखिए, जी वाले वर्ड खत्म हो गए, आई वाले। सो आई वाले वर्ड कर देंगे तो अब हमारे पास क्या क्या बचा? A G A N, again the same thing. इसको अगर हमको सजाना होगा तो कितना करेंगे? फोर बाई टू, क्योंकि दो डबल ए है। अब आप कहोगे कि यहाँ पे क्यों नहीं किए हैं फर्स्ट वाले में, क्योंकि ए हमारा स्टेशनरी है। अब हमारे पास सिर्फ जी ए I N बच रहा है, तो जी ए I N को सजाना है। ओके, इसको हमको कुछ छेड़ना नहीं है, जी आई। तो ये कितने हो गए? 12। और टोटल वर्ड कितने हो गए? चौबीस बारह, इट्स थर्टी सिक्स और ट्वेल्व फोर्टी एट। हमें फोर्टी नाइन्थ वर्ड करना है, तो फोर्टी नाइन्थ वर्ड में क्या होगा? अब जो वर्ड स्टार्ट होगा वो कहाँ से होगा? ऑफकोर्स एन से होगा, एन से होगा। और बाकी क्या क्या बचे हमारे पास में? ए ए जी I, इतने बचे ना। 48 हो गया, तो फोर्टी नाइन्थ वर्ड क्या होगा? तो फोर्टी नाइन्थ वर्ड जो होगा एन से स्टार्ट होगा, तो सारे एन से स्टार्ट है। नाउ डिक्शनरी में क्या होता है कि पहले हम लोग अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर चलते हैं, तो ये तीनों बचा हुआ है, तो ऐसे कुछ नहीं कि कुछ भी यहाँ लिख देंगे। ये जो वर्ड लिखेंगे तो उसमें हमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे पहले ए होगा, फिर यहाँ पे ए होगा, फिर यहाँ जी होगा, फिर यहाँ आई होगा, क्योंकि जब अल्फ़ाबेट लिखते हो तो ए बी सी डी में तो पहले ए होता है, फिर जी होता है, फिर आई होता है। सो नागी, सो ये फोर्टी नाइन्थ वर्ड जो होगा, यहाँ तक फोर्टी एट्थ हो गया, और फोर्टी नाइन्थ वर्ड जो होगा नागी होगा। So the answer is this. Hope आपको ये आ, समझ में आया होगा। सो, ये हम लोगों ने वन टू फिफ्टीन क्वेश्चन किए हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के Shift-1 के। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके Part-2 करेंगे। So thank you for watching.